हेलो बच्चों, कैसे आप सब लोग? एग्ज़ाम देने के बाद आप CS Executive के वेट कर रहे होगे कि आपका रिजल्ट कब आने वाला है। जैसे कि आपको पता है दिसंबर 21 में आपके एग्ज़ाम हुए हैं CS Executive के, जिन्होंने हो सकता है मॉड्यूल वन के दिया हो, हो सकता है मॉड्यूल टू का दिया हो, हो सकता है बोथ मॉड्यूल के दिए हो, है ना। वो वेट कर रहे हैं रिजल्ट के लिए। अब हो सकता है कुछ बच्चों को पता हो, हो सकता है कुछ बच्चों को ना पता हो, इसलिए मैं बता दूं कि आपका जो रिजल्ट है, आईसीएसआई कोई अनाउंसमेंट नहीं करता है वैसे तो, आपको पता है एक दो दिन पहले ही बताता है कि हाँ आपकी वेबसाइट पे इतने बजे इतने बजे आ जाएगा। बट मोस्टली आपको पता है हंड्रेड परसेंट होता है कि फिक्स डेट है ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ फरवरी को, है ना। ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ फरवरी को आपका जो दिसंबर वाले एग्ज़ाम है उनका रिजल्ट अगले साल की पच्चीस फरवरी को आ जाता है। दस बजे सुबह प्रोफेशनल एग्ज़ाम का रिजल्ट आता है, सीएस प्रोफेशनल के रिजल्ट आते हैं, और दो बजे दो बजे दोपहर के CS Executive प्रोग्राम वालों के रिजल्ट आ जाते हैं। ठीक है, इसलिए एक बात फिक्स है, आपको भी पता है कि जो आपके एग्जीक्यूटिव के एग्ज़ाम हैं उसके रिजल्ट कब आने वाला है, पच्चीस फरवरी को आने वाले हैं। ठीक है, अपना टाइमली मैनर में हुए हैं, इसलिए रिजल्ट उन्हीं डेट उसी उसी डेट को ही आएगा, पच्चीस फरवरी को, है ना। इसलिए आप अगर आप एक मॉड्यूल के लिए तैयारी कर रहे थे, वो एग्ज़ाम दिए हैं आपने, तो आप दूसरे के लिए ज़रूर थोड़ा थोड़ा पढ़ना शुरू कर दीजिए रेगुलर बेसिस पर। वेट मत कीजिए रिजल्ट का, रिजल्ट तो उसी डेट पे ही आएगा जब आना है, है ना। इसलिए टेंशन मत लीजिए, अच्छा ही होप सो अच्छा ही होगा। ठीक है, अगर आपने प्रिपरेशन करके तैयारी करके प्रॉपरली दिए हैं पेपर तो आप ज़रूर पास होगे, ज़रूर पास होगे, टेंशन मत लीजिए। ठीक है, क्योंकि आज नहीं तो कल, जो अच्छे से पढ़ के देता है आज नहीं तो कल उसका रिजल्ट निकल ही जाएगा, है ना। आज नहीं निकलेगा तो कोई बात नहीं, कल दे देंगे, दोनों इकट्ठे दे देंगे, है ना, या कल निकल जाएगा, कल नहीं तो नेक्स्ट। मतलब क्या है, रिजल्ट आ ही जाता है। जो बच्चे ये सोच कर आते हैं कि मैंने सीएस बनकर ही बाहर जाना है, अपना ड्रीम पूरा करके ही बाहर जाना है, मेरे को सीएस दो अक्षर ही लेके ही जाना है, फिर आप डेफिनेटली हंड्रेड परसेंट सीएस बन के ही बाहर जाओगे। अदरवाइज आप ये सोच के बच्चा, जो बच्चा एंटर करता है कि हाँ मैं ये अटैम्प्ट दूंगा, ये एक बारी पेपर दूंगा, हो गया तो क्लियर, नहीं तो छोड़ दूंगा, वो आज भी छोड़ने पड़ते हैं उसको, कल भी छोड़ना पड़ता है, क्योंकि यहाँ पर ऐसा नहीं चलता। हाँ, बस दृढ़ निश्चय लेकर आइए, निश्चय लेकर आइए कि मेरे को सीएस बन के जाना है, तो आप हंड्रेड परसेंट डेफिनेटली गारंटीड आप सीएस बनकर ही जाओगे। ठीक है बच्चों, तो मेरी तरफ से और केसीसी की पूरी टीम की ओर से wish you all the best. ठीक है, कुछ ही दिन रह गए हैं, है ना, कुछ ही दिन रह गए, इसलिए वेट मत कीजिए, आप स्टडी करते रहिए Company Law जैसे सब्जेक्ट को या फिर सिक्योरिटी लॉ, क्योंकि ये हर लेवल पर आपको आगे काम आने वाला है। जिन्होंने बहुत ग्रुप मॉड्यूल भी दिए हैं उनके लिए मैं स्पेशली कहूँगा वो वेट मत करें, कुछ ना कुछ स्टडी करते रहें, रेगुलर स्टडी में टच में जुड़े रहें। ठीक है, जिससे क्या है, आप मान लीजिए आप एग्जीक्यूटिव क्लियर हो जाता है आपका, बहुत प्रोफेशनल में भी तो पढ़ना ही है, यही Company Law आगे काम आने वाला है, यही सिक्योरिटी लॉ बहुत अलग अलग नाम पे, डिफरेंट डिफरेंट नाम पे कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ काम आने वाला है। इसलिए स्टडी करते रहिए, ठीक है, क्योंकि हम प्रोफेशनल्स के लिए स्टडी ही एक्चुअली में सबसे <laughs> लास्ट तक बने रहे। आज की डेट में भी चाहे मैं हूँ चाहे जगदीप सर हैं, हम लोग कम से कम दो से तीन घंटे स्टडी डेली करते हैं, फिर भी कुछ ना कुछ, चाहे मुझे सी एस बने सात आठ साल हो गए हैं, सी ए बने दस साल हो गए हैं, है ना, फिर भी हम लोग करते रहते हैं स्टडी, डेली बेसिस पर स्टडी करते हैं, ठीक है। हर प्रोफेशनल करता है, चाहे वो प्रैक्टिसिंग है, चाहे वो अपना, अपना टीचिंग में है, कोई भी है, ठीक है बच्चों। तो आज के लिए इतना ही, thank you, good bye.